So, Hello Friends, आज हम आपको AIMS Hospital के बारे में जान करी देंगे दिल्ली के अलावा भी AIMS कहां कहां परिस्तित है, क्या आप जानते हैं इसके बारे में? उससे पहले हम आपको बताते हैं कि AIMS Hospital की स्थापना 1956 में पहली बार New Delhi में हुई थी New Delhi के AIMS में लाखों लोग का इलाज हर साल किया जाता है लाखों सरजरीस की जाती हैं, हजारों कुशल डॉक्टर्स वहां पे पेशेंट का इलाज करते हैं AIMS में हजारों बेड्स अविल्बल हैं, उसके बाद में भी AIMS में भीड कम नहीं होती लाखों लोग पूरे इंडिया से हर साल New Delhi AIMS इलाज कराने के लिए आते हैं लेकिन भीड होने की वज़ा से बहुत परिशानी होती है लाखों लोग यहां पर परिशान होते हैं तो क्यों न हम AIMS की और ब्रांचिस के बारे में आपको बताएं कि दिल्ली के अलावा भी अन्ने शहरों में AIMS की काफी सारी ब्रांचिस को उपन हो चुकी हैं जहां जाकर आप अपना इलाज करा सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज हमारे चैनल हॉस्पिटल टूर व्लॉग को सब्सक्राइब कीजिए हमारी वीडियो को लाइक एंड शेर कीजिए और हमारी वीडियो को पूरा पूरा देखिए तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं आपको बताते हैं कि AIMS के अलावा इंडिया के किन किन शहरों में और AIMS हॉस्पिटल अदर ब्रांचिस AIMS की अवेलबल है तो इस वीडियो में हम आपको सारी ब्रांचिस के बारे में जानकारी डिटेल में देने वाले हैं हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिए और देखते रहिए हॉस्पिटल टूर व्लॉग हॉस्पिट दॉब झाल STE प्रप्राइब आपको हॉस्पिब झाल हॉस्पिटल थी हॉस्पिए झाल झाल झाल